नीचे उपर नीचे होता है एसे मंच पर उस सो फण के कालिया नात के मस्तक पर उसके फण पे खड़े होकर के भगवान ने नृत्त किया है ना भजोरी मने जोरी चिता चाम सुसरे ना भजोरी मने जोरी चिता मने जोरी चिता चिता जा चिता चाम सुसरे पे खड़े हो लिवयर जे डिए con सुसरे लुज किता चान है की तो फिर भजुपर ने ठीचे पर थे हो है गोनारो मिच चंचा भरो ने वल दोड़े हैं अधियना बेना दोवाद ना आगेरिका भदुन मजगिना तरहनेजुन वहल्स के ने, मैंने झाले यांगा भी हर्तना चैस्थे करने आइका उस्ट आले बैसुन आपार। करिघवारि करते हैं करते हैं करते हैं इन शरह द आप देने करो दो करते हैं इनावरव करी नादा भबॉआरि, अजन मरणारि, नाचर गीर भारि नाचर के लिधारि देखों आजनवारं श्रीक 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 जो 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 बुल ये सत्चिदान अंद भगवाने की, बुल श्री मदभागवत भगवाने की, भगवान की. भगवान कालिया नाग पर नत्य करते हैं और नाग के सरसर फणों पर खड़े होकर के भगवान नत्य करके इस धन्य धरा को पावन करते हैं और सुनुदर तिरुतर का दरिशन भज़वान करा रहे हैं ऐसे श्री परमाटमा, ऐसे श्री ठाकुर जी जो आप जितने बैठे हो पांडल में आप पूरा अपना ध्यान कथा की हो रहते हैं भगवान में कालिया नाग परंगत्य किया और नत्य करते करते भगवान यमुना जी से बाहर पढ़ारते हैं उस कालिया नाग पर सवार होकर के शिठाकुर जी यमुना जी से बाहर पढ़ारते हैं सारे प्रजवासी भगवान की सुंदर दृष्चे को देख करके भगवान की छवी सुनिहारते हैं भगवान को बारंबार वंदन करते हैं भगवान को बारंबार प्रणाम करते हैं भगवान की जैजे कार करते हैं और पूरे यमुना का तट और पूरा प्रच भगवान की स्लिला को देख करके जैजे कार से गुझ उठा बोल ये बाल कृष्मेला लेकी नागनाथन भगवाने की बोलो सावरिया सेथ की श्रीमत भागवत भगवाने की बगवान कालियानाग को लेकर कि यमुना से बाहर पजारे हैं इसके पश्चार बगवान कालियानाग से कहते हैं आपका पुरा ध्यान कखा कियो चाहता हूँ बगवान कालियानाग से कहते हैं भाई जेक सुन इस यमुना के जल को छोड़ करके अब्दूर अपने इस्थान को लोट जा यूँकि ये पूरा जल जल दुशित हो गया है इससे ब्रजवासियों को, गायों को, वच्छोडों को, गोपियों को, गोपांग नाओं, वरजंग नाओं को बड़ा कश्ट होता तब कालिया नागने भगवान से विंती करी क्या विंती करिये कालिया नागने भगवान से कालिया नाग ने भगवान से विंती करी के प्रभूर अगर मैं यह यमना छोड़ करके कहीं और गया तो गरूर जी मुझे जीवित नहीं छोड़ेंगे गरूर जी मुझे जीवित नहीं छोड़े हैं गरूर महाराज भगवान के वाहर है पक्षी राज है खग राज है वो मुझे छोड़े नहीं तब भगवान ने कहा कि देख भई चिंता मत कर अब मेरे चरण तेरे मस्तक पर इस्थापित हो गए हैं भगवान के श्री चरणशिन कालिया नाप के मस्तक पर भगवान ने पदरा दिये थे तो भगवान ने कहा कि देख मेरे चरण जो है तेरे मस्तख पर इस्थापिक हो गए है इसलिए अपको देश दुनिया के संसार के भ्रमांड के जिस कोने में जाएगा वहाँ पर गरूर तुझे नहीं छेड़ेंगे कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि तेरे मस्तख पर अब मेरे च चरण विध्यमान है तब भगवान की आज्या पा करके यमुना को छोड़ करके और श्री भगवान आगे की यमुना को छोड़ करके कालिया नाग आगे की और बड़ा है और भगवान की इस विला के माध्यम से भगवान की इस कृपा से श्री यमुना जी कालिया नाग के आ इसके बाद भगवान ने एक और लिला को संपर्ण किया है बड़ी दिव्य लिला है बड़ी सुन्दर लिला है गोपिया जो है गोपांगनाई जो है वरजांगनाई जो है ये कौन है इन गोपियों के मन में क्या भाव है इन गोपियों के मन में भाव था कि हम परमातमा कृष्ण को पती के रूप में प्राप्त कर जाए एसा गोपियों के मन में भाव है अब देखो ये जो हमारा शरीर है ना पंडाल जो पीछे पीछ में जितने बेशे सब का ध्यान व्यास कीची हो भगवाल ने का ये जो अपना शरीर है ना देखो इसका पती कोई भी हो सकता है इसकी पतनी कोई भी हो सकती है लेकिन आत्मा का पती तो, बोलो, कौन होता है, पुरा पांडाल जवाब दगा, आत्मा का पती परमात्मा होता है इसलिए गोपियों के मन में देखिए गोपियां सब घ्रस्त हैं इन गोपियों का परिवार है गोपियों के बच्चे है गोपियों के पती है घर घ्रस्त है उसके बाद भी शरीर के इस्तर से उपपर उठ करके अब आत्मा के इस्तर पर पहुँच रही है और आत्मा के इस्तर से अब गोपिया परमात्मा के इस्तर पर पहुचने का प्रयास करना चाहती है गोपियों ने मन में ये विचार किया है कि कृष्ण को हम बती के रूप में प्राप्त करें क्योंकि वो उनके प्रियतम हैं उनके सर्वस्व हैं इसलिए गोपिया नित्य प्राता कालिन चार बजे उठ करके गोपिया रोज प्रम्म मोहरत में चार बजे उठ करके यमुना जल में इस्नान करने जाती है क्या करने जाती है यमुना जी में इस्नान करने के लिए जाती है गोपिया बहुत ज्यान से सुनने जितनी माताईं बेटी है गोपियां सार बजे उटकर के यमुनाजी में इस्टनान करने जाती है और क्यों जाती है क्यों कि प्रातह काल चार बजे यमुनाँ में इस्टनान करने के पशार उसी यमुना के स्तट पर गोपियां माता कात्याइनी का पूजन करती है कि माँ की छिरपा से उन्हें क्रिष्ण पती के रूप में प्राप्ण हो जाए माता जानकी भी सीटा जी भी स्वयंबर से पहले मा गोरी जगडंबा से आशिरवाद लेने गई तो मा से मा जानकी ने क्या प्राथना करी थी अन्यान करें लिएख लगुषार । तुल्सी भारी को जेख पुनी मुदीता मनमंगे तुल्सी भारी को जेख पुनी मुदीता मनमंगे जानो गोर अनकोल सियही हर समझा ही करी फिर मंज़द अन्ग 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 पर्दन लगे महसमदी नगदी नहीं हो तुम समान रखुदी अस विचार रखुद अंशमरी हरे विशेंग बन मीर सिरावर राम चंचरी के लिए पवन सुतहन ना नहीं के सिता जी भी अपने स्वयंबर से पहले मा के मंदिर में जातर के प्राथना करी थी कि मा मुझे मरमाच मा ही पती के रूप में प्राप्त हो रुकमनी जी ने भी विवास से पहले मा से प्राथना करी है कि द्वारी का धीश ही मुझे पती के रूप में प्राप्त हो और वो गोपिया, वो गोपांगनाई, वो परजांगनाई भी आज यमुना के जल में प्रादहकाल भ्रम्म वेला में इस्नान करके यमुना के ही तटपे माता काट्याइनी का पूजन करती है और माता काट्याइनी का पूजन करके या वर मांगती है कि श्री कृष्ण हमें पती के रूप में प्राप्त हो जाए लेकिन देखो आपको कथा कि प्रारंब में मैंने समझाया था न कि ये नर से नारायन बनने की विधी है तो विधी में कहिना कहीं दोश हो जाता है कहिना कोई कमी आ जाती है तो गोपियां कर तो बहुत अच्छा कार रही थी जिवन के अंदर बहुत अच्छा कार ये चल रहा है था लेकिन पता हूं से दोश कहा हुआ वो यमना में इसनान करने तो जाती है लेकिन नगन होकर के यमना के जल में इसनान करती है और यहाँ शास्त्र ने कहा है कि जल के अंदर सुरोवर के अंदर नगन होकर के इस्नान नहीं करना चाहिए उससे जल का वरुन का अपमान होता है दोश होता है एक दिन यमना में इस्नान करके काट्याई नीका पुजन करके गोपियां गोपांगनाएं लोटी अपने घर की ओर तो भगवान श्रीकृष्ण उन्हें मार्ग में मिल गए और भगवान ने उन गोपियों से कहा कि अरे कहां से आ रही है बनी यमना जी से आ रही भगवान ने कहां मैं जानता हूँ मुझे पता है कि तुम नित्य चार बजे उट करके यमना का इस्नान क्यों कर रही हो माता काट्याई मी का पुजन क्यों कर रही हो मुझे पती रूप महीं प्राप्त करना चाहती हो न ये मुझे पता है क्यों क्यों कि परमात्मा सर्वत तंतरियामी है सर्वनियंता है जुगत नियंता है उन्हें सब ज्याद है मगवान ने कहा कि तुम मुझे पती के रुपे प्राप्त करने के ये साधना कर रही हो अनुष्ठान कर रही हो ये बहुत अच्छी बात है लेकिन गोपियों सुनो तुम एक गल्ती कर रही हो एक दोश कर रही हो बोले प्रभू क्या बात है बोले दोश ये कर रही हो कि तुम इसनान तो करती हो यमुना में ताटेनी का पूजन भी करती हो लेकिन यमुना के जल्ट के अंदर जिस प्रकार से तुम इसनान कर रही हो उससे श्री यमुना जी का वरुन का जल्टा अपमान हो रहा है दोच हो रहा है और ये उचित बात नहीं है इसलिए इस प्रकार से इसनान करना बंद करो मन माले धंसो नहीं, मन के मत से नहीं शास्त्र के मत से जीवन जीना चाहिए तो गोपियां थी, कल आपको सुना है न कि एक गोपि के सामने ठाकुर गया और कहा नेक सो माखन दे दे तो गोपि ने क्या कहा गोपि क्या कहीं, माखन ची ये बैढ़ जा कि अच्छाप सामने और वो अनंत कोटी ब्रह्मान नायक आपसन लगा करके सामने बेठा ये वोई को गोपियां है, इनने का अच्छा हम को ग्यां दे रहा है जाए ये ग्यान तेरे पास रख भगवान ना का इनको समझ नहीं आ रहे है, इनको प्रैक्टिकल करके बताना पाएगा तो अगले दिन जब भगवान ने ये भी कहा कि देखो तुम जाती हो और कोई मन चला विक्ति आ जाए और वस्तरों को चुरा ले तो कितना गलत होगा, कितनी गलत बात होगी, कितनी शर्म की बात होगी पर गोपियों ने भगवान की बात नहीं मानी, ये वो ही बात हो गई हम गुरू को तो मानते हैं, लेकिन गुरू की नहीं मानते हैं कथा को तो मानते हैं, कथा की नहीं मानते हैं, भगवान को तो मानते हैं, बर भगवान की नहीं मानते हैं, यही तो समस्या है जीवन के अंदर, यही तो दिक्कत है जीवन के अंदर, देखो आप, गोपियों ने भगवान की नहीं मानी, जो गोपियां भक्ति प्रेम की तो भगवान भी पहुँच गए और जैसे इन गोपिया में इसकार करने के लिए यमना जी में प्रवेश करने लगी तो भगवान तुरंद पहुच ए और भगवान ने वो जितना भी वस्त थे घाट पर पेडियों पर यमना जी के गोपियों के उठा करके ले गए और कदंब कि वरक्षे बात है इसके पशा 싸enti बहुत देर रहो गई घोफियों को यमना में इस्थान करते करती बहूत समिछ व्यतित हो it इतनी देर तक अब इस जल में त्रिड़ा करोगी इतनी देर तक इस जल में इस्थान करोगी अरे बहुत निकल इब यह धिर आप commerce करने का पूजन हे जिए कि जी से भाइर निकलने कि लिए अब द्रश्टी तत्कियोड टाली तो देखा ठी कि एक भी वस्तर नहीं कि ये ठीड किया देखा कि ये एक भी वस्तर तत्ते नहीं अ REALLY कर हो से बस्तर कहां चल से cuando मज़ए अब तो घब्राई के प्रकाष होने वाला है कि लोगघट्य हो जाएंगे तो हमारा क्या होगा अगराने लगी सारी गोपि च्ट complete क्या करें अरे गए नहीं ले जाए गए हैं बोले देख उट केड़ी टांग वाला बैठा एक टाली के उपर बंशी लेकर प्यला की ताम आ हक्याच शबी ये भगवान का या सुन्दर सुरूप बगवान का भगवान पिली पितांबर ओड़े मोर मोर धारन करे ताली का मुलिया डाले और हाथ में बंशी लेकर के साथशाद भगवान उस कड़ंब के वरक्ष पर बेटे हैं छोटे से बाल पर गोपियों में जब क्रिष्ट को देखा तो कहा एक नहीं या अरे हमारे वस्त लोटा ले बोले मेरे पास तो वस्त रहे नहीं तुमारे तो बोले ये कदमब की डालियों पर क्या है तो भगवान उल्टा जवाब देते हैं भगवान केते हैं ये मेरे कदमब की फूल आए तो के रह बोले ऐसे फूल बोले मेरा कदमब दुनिया में सबसे निरालाए अब ये भगवाल इन थाकुर के लिए क्या का गया? तू टेडो टेडी टेडी रे दगरिया अरे कर निया हमारे वस्थर दे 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 दो भगवाल ने कहा मैंने तुम्हें समझाए था तुम्हें समझ में नहीं आया अब अगर अब इस कथा को सुनना अब ये जो परसंग आ रहा है इसके लिए मस्तिक्ष को थोड़ा उपर रखना भगवान ने कहा कि अगर वो अपने वस्तर चाहिए तो एक एक करके आओ और अपने वस्तर ले करके जाओ अब ये कथा दुनिया वाले ये भी कह सकते कि भगवान ने ये कैसी लिला करी गोपियों के वस्तर ले गए और फिर गोपियों के वस्तर चाहिए थे तो का कि एक करके नदी में से भार आओ ले करके जाओ एक बास समझे लेना जब भगवान ने इस लिला को किया है उस समय भगवान की उम्र साथ वर्ष की है, कितनी, बोलो कितनी है, मात्र साथ वर्ष की परमात्मा की आयूए, साथ वर्ष में ही भगवान ने गिर्रास धरन किया है, और साथ वर्ष में ही भगवान ने ये जीरहरण की लिला को संपन्न किया है, तो वो बालक के रूप में है यूओ या पुरुष के रूप में नहीं है और दूसरी बात हम कितने भी वस्तर पहन ले कितना भी आवरण अपने उपर डाल ले या कितना भी श्रंगार कर ले उसके बाद भी भगवान के सामने तो नग नहीं हो बोलो भगवान के सामने आवरण डाल लो मस्त्रफ पहलो मैकप करलो उसके बाद भी भगवान के सामने तो हम नग नहीं इसलिए इन कथाओं में कभी दोश मच देखना है इसलिए कर आप से मैंने कहा था कि कथा में बेड़ करके भी हम क्या दोश करते हैं पता है पांडल में आते हैं बैठते हैं सुनते हैं कठा में दोष क्या होता है बीना शुरत्धा कि अगर कठा को सुना जाए तो बीना श्रदधा और विश्वास रख करके भगवान की कथा को शरुन करना चाहिए इसलिए इन लीलाओं पर कभी दोष में करना चाहिए एक एक करती गोपियां भार आती है और अपने अपने वस्त्र ले कर्द हारु करती अब बहुत ने आश्युर वद्धार दिया और भगवान ने अश्विराज दिया और बहुता ने के तड़ पर में तुम सभी गोप्यों के साथ महारास करूंगा अब देखो कथा को नहां ला करके अब इस पर तात्विक साथ्वित चर्चा में आपसे करना चाहता हूं अब पूरा एक गंभीरता के साथ अपने विचारों को मुस्तिक्ष को आत्मा को मन को व्यास्विट्ट जिब गोप्यों ने भगवान को प्राप्त करने का प्रयास किया है क्या हम कर रहे हैं क्या है कि फाला कि आप सब को बहुत अदिवाद है पांडाल में हमें हीतने बेटे हो खुब तपस्या कर। आप अपने लिए ताली बजाओ एक वाद इसकों की तप ही कहते हैं इसलिए निके धूप आए जो तप है ना तीन चार घंते यहाँ एक आसन से बेठना और भगवान की इलाओं को शमण करना ये क्या है ये परमात्मा को प्राप्त करने के उतकंटा ही तो अगर एसे भाव को ले करके बेठे हो तो विश्वास रखना एक दिन परमात्मा अवश्य प्राप्त होगा अवश्य प्राप्त होगा अवश्य प्राप्त हो आईए देखिए गोप्यों ने भगवान को प्राप्त करने का प्रयास किया कोकि आपको पता है जब पुध्धों ने गोपियों से पुछा कि बताओ रात दिन रोती रहती हो कोई काम नहीं है तो गोपियों ने क्या जवाब दिया था शाम तन शाम मन शाम ही हमारो धूँ आठो या मुदो हमें शाम ही सुकाम ये शाम रती शाम मती शाम ही हमारी रती और शाम के बिना हमें कुछ नहीं भान है ये गोपियों का भाव है ये गोपियों का भाव है वो गोपी भाव हमारे अंदर जागरत होना चाहिए जब तक हमारे अंदर गोपांग नाव की किरपा से और किशोरी की किरपा से गोपी भाव जागरत नहीं होगा तब तक प्रमात्मा की प्राप्तिय संभर। क्रिश्ण को पकड़ने के लिए वो पकड़ में नहीं आता है वो बंधर में नहीं आता है हाँ वो बांध देता है यह पक्की बात उसको बांधने जाओंगे तो उसको बांध देगा कैसे माया में मोह में मद में लोग में अंकार में ऐसा घुमाय का इस संसार के अंदर की नि माया के पीछे मत दोड़ो, माया पती के पीछे दोड़ो, देखो, कबीरदास जी का जीवन देख रहा, कबीरदास जी, सबने नाम सुना है कबीरदास जी महराज का, 500 साल पहले इसी कल्यूग में अउतार हुए, प्रहलाज जी के अउतार थे कबीरदास जी महराज, क्या उस तठवे कबिरदाज जी बैठे थे, उस तठवे कदम वरक्ष था, तो तठ पे बैटके तो कबिर जी राम राम कर रहा हैं और उस गठ वरक्ष के पीछे खड़े हैं फगवान राम स्वयं। और एक आवास सुना दी कबिर जी को किया? कि कबिर्ताज का दोहा है किया? कबीरा मन निरमल भया जेसे गंगा नीर तंगा के नीर की समान मन निरमल होना चाहिए कबीरा मन निरमल भया जेसे गंगा नीर कबीर जी तो तट पे बेट के राम राम कर रहे हैं और व्रक्ष में पिछे राम जी खड़े हो करके कबीर कबीर जप रहे हैं यह क्यों क्योंकि कबीर माया के पीछे नहीं दोड़े माया पती के पीछे दोड़े माया पती के पीछे दोड़े एसा हमारा भाव परमात्मा के चरणों में इस्थापित होना चाहिए एसी श्रथा और एसी निश्ठा होई चाहिए तब जाकर के जीवन में परमात्मा की प्राक्ति कुछी आईए देखो एक पास समझना कितना समय जीवन में हमारे पास से इस पर विचार जाओगा समय बहुत कम है गया है और चला जाएगा लेकिन अगर उसमें भजन नहीं हुआ तो जीते जीवन में घाटे का सोगा हो जाएगा निशिन्त हो कि क्यों बैठे निशिन्त होना है तो भगवान के भरोसे निशिन्त रहे लेकिन आप इस संसार के भरोसे परिवार के भरोसे सत्ता और संपत्ति और धन के भरोसे निशित होते हो तो ये जिवन की सबसे बड़ी मुर्खता है देखो आप काल जो है ना काल याने मृत्यू काल सब के पीछे है लेकिन कोई देख नहीं पा रहा है पलेट करके कहे रे काल हमारे पीछे दोड़ रहा है बजन कर लूँ काल सब के पीछे दोड़ रहा है देखो एक जीव एक जीती या मकोडा कुछ भी कहलो आप एक जीव अगर धरती पर चल रहा है तो वो निश्चित है कि अपना ही राज है लेकिन वो भूल गया कि उसके पीछे काल मेंडग के रूप मेंडग जैसे कोई जीव दिखा अपनी जिवान निकाल करके उसको निगल जाता है कि निगलता है वो जीव निश्चित चल रहा है लेकिन उस चोटे से कीड़े के पीछे काल मेंडग के रूप में आ रहा है और मेंडग में सोचा अपना कोई क्या भी आड़ेगा मेंडग भी निश्चित घुम रहा है लेकिन उस मेंडग से पीछे काल सर्फ के रू उस मयूर के मोर के रूप में चल रहा है लेकिन उस मयूर के पीछे काल सिंग के रूप में शेर के रूप में चल रहा है उसी प्रकार इस मनुष्य के पीछे भी काल चल रहा है दोड रहा है कब बकड ले और वो काल हमें अपना ग्रास बना ले समय का कोई भरोसा नहीं है इसलिए रहते समय में भगवान की कथाओं को शवन करके और भगवान की सेवा करके संतों का सानिध्य करके और भगवान के नाम का जब करके अपनी आत्मा को परमात्मा में समाहित करने का प्रयास करो उस विप्ति का जीवन धन्य है और उसकी मृत्तिव उट्सव है और महुत्सव है ये प्रयास जीवन के अंदर होनो चाहिए रही है अब देखो अब एक एसी कथा आ रही है नहीं भटका तो कथा का रस्ट चला जायेगा बिलकुल शान्ती हो जाए बच्चों को भी शान्त तरह के ध्यान से ध्यान इदर रखना अब जो कथा आ रही है उस कथा में शुबदेव जी भी क्या कहेंगे कहती हैं लेकिन हम हमारी कह रहे हैं quiz करसान में प्रवेश करने में अब हमें थोड़ा भै लगता है डर लगता है अब जो कथा क्योंकि ये जो कथा है ये कथा है विरहविरह विरह की कथा है देखो जब भगवान 11 वर्ष और 56 दिन होने आये ब्रच के अंदर लीला करते करते कितने पहले जा तरके और कंस को सचे तो कि कब तक निश्चिंत बैठेगा मुर्ख कब तक अब देखो ते लोग क्या कहते पता है कि कोई इधर की बात उदर करे तो नारज नहीं ये आपके वेवा रेके निदली बोला आप इधर ते लोग क्या कहते मालू ये है नी गुरुजी ये नारज बिद्धान है नारज एक बात कहे हैं आपसे अगर नारज जी दर कुदर नहीं करते नी तो वो रावन तनस अभी यहां बेठे हो तो ने जमीन खोद के गाड़ देते हैं अमने वो जिंदा आगर ये नारज जी नहीं होते तो नारज जी किलिए क्या कहा आप हगवत में नारम ग्यानम ददाती किती नारज हो जो ग्यान परदान करें वो नारज और नारज जी के नाम में रहस्य देखो नारज जिसकी बात को भी रद ना हो वो नारज है नारज तो देवर्शी है हमारे पुजनी है हमारे बंदनी है हम जो गवस्षरू है नाजची तोड़े तोड़े मतुरा में जाए और का एक कंस कब तक इस नीज़ में पढ़ा रहेगा चल तेरा काल बढ़ा होता जा रहा है वो कृष्ण और बलराम को मथुरा में बुला तो ये काम कर धरुश येग्यकर और धरुश येग्यकर के बहाने कृष्ण और बलराम को मथुरा में बुला और यहां लाकर के उनको समाफ्त कर दो क्यों बुला रहे हैं कि उनको बुलाओंगा जो वादा किया है जोपियों से गोपांगना होथो कि मैं महरास गरूँ आई तो शरत पुरुनिमा की रात्री आई और भगवान यहुना के तड़ पर पहुचे शरत पुरुनिमा की रात्री है चंदर्मा पुरुन रूप से आकाश मंडल में विराजमान है भगवान की सुन्दर छटा का दर्शन हो रहा है भगवान यमुना के तट पर पहुच करके बंशी का नाद कर रहे है सुन्दर बंशी का नाद भगवान कर रहे है अजबूत नाद है भगवान की बंशी का उस भाव में आ जाओ भगवान बंशी का नाद कर रहे हैं यमुना के तट पे शरत पुर्णिमा की रात्री को बंशी का नाद हो रहा है अब ये महसूस करो, ये अनुभो करो कि आप और हम भी बर्खेडा पंथे में नहीं बैठे हैं श्री ब्रज के अंदर यमुना के तट पर विराज माँ सावरिया सेट के साथ खड़े हैं बंशी का नाद परमात्मा कर रहे हैं दिव्य नाद हुआ है ये नाद क्या है? ये बंशी बजा करके भगवान गोपियों को आमंत्रित कर रहे हैं कि तुम्हें जो मैंने वर्दान दिया था वो दीन आ गया है शरत पुर्णिमा की रातरी का आगमन हो गया है अब देखना भग्ती क्या होती है? लगन क्या होती है? आप डाते तो हो कि लगन तुमसे लगा बेखे जो हो गाते का जाए गाते हो कि नहीं गाते हो सुनते भी आज के लिए भजन बहुत चल रहा कि लगन तुमसे लगा बेखे जो हो गाते का जाए गाते हो लेकिन इसको आचरण मनी लाते हो गोपिया लेकर क्या यह गोपियों ने जैसे भगवान की बंशी का नाद सुना, तो एक गोपी अपने घर में अपने परिवार को भोजन परोस रही थी, पर जो ही भगवान की बंशी का नाद सुना, भोजन के पात्र वो पठका और दोड़ी है यम्रा के तठकी हो, क्यों? क्योंकि भगवान ने बु गोपी दोड़ी श्रिंगार कर रही थी जैसे भगवान की बंशी का नाध सुना तो होट पर लगाने वाली वस्तु नेत्र में नेत्र में लगाने वाली और पॉटांग श्रिंगार करके और वो भी दोड़ी यम्ना के तक्टवी एक मुपी ने जैसे बाद बड़ी ध्यान से सुणना एक जैसे ही भगवान की बद्चिस शुन करके यम्मना की और दोड़ना चाहरा उसके पती ने जाने जाना उसके पती ने हाथ फकड़ लिया रोग दिया करने यggak में नहीं बाहर अपने पती से कह रही है कि अच्छा मुझे कमरे में घेर दिया ताला लगा दिया किसलिए तुमें मेरे शरीर से प्रेम है मेरे शरीर से प्रेम है जाओ इस शरीर को तुम रखो और उस कक्ष के अंदर बेठे बेठे उस गोपी ने अपने शरीर को त्याग दिया और उस कख्ष में से गोपी की आत्मा निकल करके परमात्मा की और दोड़ी हो ये है भुटी ये है भुटी की श्रिश्टता और ये है भक्ती की पराकाष्टा और सीमा उस इस तरह में हमारी भक्ती होना चाहिए दोड़ी है वो गोपी क्योंकि शरील का पती कोई भी हो सकता है शरील की पतनी कोई भी हो सकती है लेकिन आत्मा का पती तो परमात्मा ही होता है इसलिए हमारी आत्मा का वरण परमात्मा के साथ हो जाए यही हमारे जीवन की धन्यता है वो गोपी दोड़ी है एसे करके हजारो हजार गोपिया अर्ध रात्री में शरत्पुर्णिमा की आधी रात को जहां भगवान विराजमान है यमना के तट पर सारी गोपियां पहुँच गई अब देखो लीला लीला पहारी ने फिर लीला करी थाकुर ने फिर लीला करी भगवान ने का अरे तुम सब रात्री को यहां क्या करें अच्छ अच्छ आवावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा भूजन मेरे यहां पर है, आप मेरे यहां भूजन करने आना और आप सूँदे उसके घर पर जाकर खड़े हो और वो घर धनी बोले कि क्यों आये कैसे आये क्यों आये तो आप की क्या गती बोलो, कैसा लगेगा आप को प्यारी बारी बेज़िती करता है एक तो हमको आमंत्रित करता और कहता है काय को आए इसी प्रकार जब गोपियां पहुची नो यमना के तट पे तो भगवान ने का स्वाधत स्वाधते अच्छा बताओ केसे आना हुआ बंशी बजा के खुन गुलाया आमंत्रित किया अमंत्रन दिया आने के लिए और जब गोपियां दोड़ी दोड़ी आई तो कनिया कह रहे अच्छा कैसे आना हुआ अच्छा अच्छा मुझे ऐसा लगता है कि शरत तुर्मा की रातरी चांदरी रात है बड़ी सुन्दर होती है तो इसके कारण यमना का जल अम्रत के समान दिख रहा है जंगल बड़ा सुन्दर दिखाई दे रहा है यह देखने की आई हो रात को अच्छा अच्छा बहुत अच्छी बात है देख लिया अब गड़ जाओ यह है ठाकूर पकड में ऐसे आने वाला नहीं है परिक्षा लेता है और अगर इसकी परिक्षा में आप पास हो गए तो उस परमात्मा के पास हो गए गोपियो ने का अजबुत लिला करते हो प्रभू पहले तो बुलाते हो और वापिस भगाते हो यह कैसी बात है तो भगवान ने कथा सुनना भगवान भी बहुत पड़े कथा वाचे कि सोचो भगवान जैसा कथा कहने वाला पून होगा अपन तो यह पांडाल सजा करके कथा कह रहे हैं यह वेश्णों परिवार आयोजन कर रहा आपको आनन्दा रहा है भगवान ने कहां बोला मालू वहां कोई पांडाल और मायक नहीं लगाता भगवान वहां कुरुक्षेत्र के मेदान में उनने मंच का लगाया एक तरफ तो पांडव की सेना एक तरफ और पोर्वों की सेना एक बीचने पर चड़ने को तैयार है और भगवान ने कहा रुप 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 जश्ट मिनिट अभी अभी थोड़ा सा सस्सन करें उसके बाद लड़ेंगे और भगवान रथ लेके बीच में जा दोनों सेनाओं के पीच में जा करके विराध रूप दारन करके अरजुन को ग्यान दिया था और उसमें परमात्मा ने कहा था चिंता मत करना सभी के लिए कहा था कि योगक्षेमों वहब क्या भक्तों से कहा था चिंता मत करना तुम्हारा सब तुछ वरण में कर लूँगा वहन में कर लूँगा तुम निश्ट हो करके मेरा बज़न करना एसे परम ज्ञान देने वादे हमारे परमात्मा योगेश्वर की ख्रिष्ट भगवान ने आज ज्ञान एक तो ज्ञान भगवान ने को रुक्षेत्र के मेदान में अर्जुन्ग दिया और आज वही कनहिया ज्यान दे रहे हैं यमुना के कट पर शरत कुडिमा की रात्री में गोपियों को गोपियों को के रहें सुनो गोपियों तुम सब पती वरता नारी हो सुनना पाती वरत्य द्रम की शिक्षा दे रहें बगवान कह रहें गोपियों तुम सब पति वरता नारी हो और देखो ऐसा है गोपियो तुम्हें एक कथा सुनाता मैं कथा सुना दू उसके बाद तुम घर चली जाना बोले जल्ली सुनाओ क्या सुनाना चाहते तब भगवान ने का देखो एक पति वरता नारी अब गारि कि ऑफियों वो अपने पति की बहुत बड़ी भगत थी पति वोई परमेश्व जानती थी परमेश्वर जैसे यतना ठेकि इतना थे संब जराँ से कोई बाट हो कि आज गुरु जीसे सुन के आए पटीच परमेश्वर पतीच परमेश्वर होता है, तो मैं आपको के दुख मत बुलना यह जितनी दीवय जक्तंबा हैं यह जो आप आनद लोड शांती से पांडाल के अंदर बिल्कुल एक श्री बनाई रखो, आईए, बगवान ने कहा गोपियों कि इस बात को बहुत ध्यान से सुनना, बगवान अपने का गोपियों, एक पती बरता नाई थी, अपनी पती की इतनी सेवा कर से थी कि पती की सेवा उसको उस दिखाई देता ही था, एक दिन वो अपने घड के आंगन में बेठी हुई थी, उसी समय उसका पती बजार से लोड करके आया, और आ करके अपनी पती की गोद में पतिनी की गोद में बोलो लेट गया उसका पती बजार से आया और उसकी गोद में सो गया अब उसके पती को देरी नींद लग गया इतने में क्या हुआ कि गोपियों उसके घर के चोक में उसका चोटा सा नवजाद बालक था शिशु था गुठमन गुठमन चल रहा था घूम रहा था फूरे घर के अंदर उस चोक में और उसी के घर के चोक में ख़वन कुंड था उसके अदर अगनी जल रही था अगनी प्रजवाली थी अब इस महिला के मन में डर था कि कहीं मेरा बेटा चलता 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 खेलता खेलता उस अगनी कुंड में जाकी नहीं गिर जाए तो उसको जाके पकड़ भी नी सकती, क्यों? क्योंकि पती गोद में सोया है, गहिली नींद में है और पती को उठाऊंगी, तो पती की नींद तूटेगी और अगर मेरे कारण मेरे पती की नींद खराब हुई तो मेरा पाती वरत्र धर्मन नश्ट हो जाएगा ये मर्यादा है नारी की भारत के अंतर प्राती वरत्र धर्मन नश्ट हो जाएगा अब उसको आशू भी आ रहे हैं लेकिन नहीं आने देरी क्योंकि एक बुन भी पती के मुख पे गिरी तो बोलो, नीन खुल जाएगी ठीके आज पती कितने रोते हैं आए पता है आए थोड़ी है जल्दी बोलो कोई स्वारत खुला के रहे पीछ नी आए गोलो कि नी आए गोलो कि नी आए गोलो कि अदर कर लो यहां तो बले ध्यान रख थोड़ी तो कर लो उसके मन में जो शंक्या थी वोई घटना हट गई उसका बच्चा गुठबन गुठबन चलता चलता अगनी कुंड के पास पहुचा और उस अगनी के अंदर गिर गए क्या हुआ उस अगनी के अंदर वो बालग जल्दी बोलो गिर गए और जैसे इस अगनी के अंदर जाकर कि गिरा अब ये नहीं उठ सकती क्योंकि पती गोद में सोया है लेकिन घंटे दो घंटे बाद उसका पती हीन से जागा और जैसे गोद में से उठा तो वो दोड़ करके अगनी कुंडे के पास गई उससे लगाता है मेरा बच्चा तो जल करके भस्म हो गया होगा राख हो गया होगा लेकिन उसने पाती बर्ति धर्म निभाया था इतनी देर से जैसे अगनी कुंडे के पास जा करके गोपियों देखा तो उसका बच्चा अगनी के अंदर खेल रहा था वो अगनी भी उसके सकित्व से उसके पाती बर्ति से शितर हो गई ठंड हो गई और बच्रा खेल खिला करके उसके अंदर खेल आए बगवान सुना रही है कथा गोपियों गोपियों ये होती है पाती बरत्दर्म की निश्ठा चलो चलो अपने घर जाओ और अपने पतियों की सेवा करो गोपियों ने का बहुत अच्छी बात है हम अभी चली जाएंगी लेकिन आपकी साथ हम भी रही है तो हमको भी कथा बाचनी आती आपने तो कथा सुना दी अब एक हम सुनाना चाहती है एक कथा आपके हमने सुन ली अब एक कथा आप हमारी सुन लो उसके बाद जो निर्णाय आप दो के हम घर चली जाई अभी तो भगवान ने सुना ही अब गोपियों ने कथा सुनानी प्रारंप करी और गोपियों ने कहा प्रभू जैसे आपकी कहानी के अंदर एक पत्नी पति व्रति धर्मे वाली पत्नी थी एसे हमारी कहानी में भी एक पत्नी और पती है बड़ा ध्यान से प्रभू आप सुना और गोपियों ने कहा कि भगवन एक महिला थी वो भी बड़ी पती वरता थी पती की बड़ी सेवा करती थी पती को परमेश्वर मानती थी पती जब भर में आता तो गरम-गरम भूजन पती के लिए बनाती जब पती भूजन करने बेड़ता तो अपने हाथ से पंका जहाजती पती के चरण दबाती पती को चाय दूद करती जैसे आज पती करता है किन करता है सुबह-शुबह का मैं लो मेडम बलो वोई उसमें क्या हसने वाज़त यूगता प्रभाव है यह तो और आपके पास तो अच्छा शुरुक्षा कोई क्यों क्यों करती हो तुम ज़र से क्या ज़ती हो यूगता प्रभाव यूगता प्रभाव यह तो वो पती वो औरत वो महिला सुनो अपने पती की खूब सेवा करती थ देवी में कुछ दिनों के लिए भेट सारा धन कमाने के लिए देश इससे बाहर जा रहा हुँ तो उसके पत्री ने कहा स्वामी आप चले जाओं तो तो मेरा पातीवर्ट्य धर्म केसे निभेगा मैं तो नित्य आपकी सेवा करके अपना धर्म निभाती हूं आप चले जाओ उस महिला ने कहा थी स्वामी आप अगर बहार चले जाओंगे तो फिर मैं सेवा किसकी करूंगी तब उस महिला के पती ने एक मिट्टी का पुतला बनाया क्या किया मिट्टी का पुतला बना करके उस महिला के हाथ में दिया अपनी पतनी के हाथ में दिया और तहां सुन किसी को मेरा रूप मानना और इसकी सेवा करना में नहीं आऊं जब तर ठीक है साफ तेरा धरम नहीं छुटेगा पती तो चला देगा और वो रोज अंदर से दरवाजा लगा लेती घर का और वो जो मिट्टी का पुतला था उसका उसकी वो सेवा करती थी उसको पती मानती उसको इसनान करा थी उसको बोजन करा थी सोचो आप। इस बात को बोड़ा वाशनी बदल ले उनने पूरी क्या कोई समस्या इस प्रकार की जीवन में इतने दुबले पढ रहे हूं क्या बात क्या दुख क्या है बताओ पुरूजी को आज न्याओ करें आपका आनन्द है हां वीच वीच में आनन्द लेना चाहिए तुम यूद यूद बेठे रो तो में भी गवरूजी ने कुछ गलत दर्वाजा अंदर से बंद करके भ्यान से बहुत बहुत मजाके नहीं बहुत गंभिता की कथा है वो अपने मिटी के पती की रोज सेवा करती लेकिन एक दिन बहार से धन कमा के उसका असली पती आ गया और उसके असली पती ने आ करके घर का दर्वाजा खट खटाया उस समय वो महिला घर के अंदर मिटी के पती की सेवा कर रहे थी तो गोपिय ने का प्रभू आप बताओ जब असली पती आ गया तो उस मिटी के पती की सेव जाके द्वार खुलना चाहिए असली पती की सेवा करनी चाहिए बगवान न का ये भी समझ सुन केने की बात है जब असली आ गया तो मिट्टी की क्यों कर रही है जाके असली को पुझे तो प्रभूर अभी तक हम जिन पतियों के साथ थी वो मिट्टी के पुतले थे और हमें नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे नहीं जाएंगे तब भगवान ने का कि ये परीक्षा में पास है सफल है तब भगवान ने गोप्यों के साथ रास किया महारास नहीं किया अभी सुनना रास महारास में अंतरा भी देख ले रास हुआ तो नाचना गाने क आपको रास मत समझ लेना क्रिश्न और गोपियों का, ये गोपियां कौन थी, रास क्यों हुआ, ये कल मैं आपको बताऊंगा, अभी आपको किस समय की मर्याद आए, क्रिश्न रुख्मणी विवा करना है, डॉक्टर साथ तयारी है कि नहीं, अच्छा दर्य क्या हुआ, तया आईए, अब देखिए, रास हुआ, तो रास करते करते पता है क्या हुआ, रास करते करते ना, गोपियों के मन में अभीमान आ गया, और अभीमान किस बात का आया, कि देखो, हम कितनी परम सुंदरी है, और हम परमात्पा के लिए कितनी खास हैं, कि भगवान सब कुछ आएगा, उसके पास में नहीं रह सकता, और जैसे गोपियों के मन में अभीमान आया, नद्य करते करते भगवान रास मंडल के बीच में से अंतरध्यान हो गए, और जब भगवान डायब हुए, तब गोपियों को भान आया कि हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, हमने अभी इमान कर लिया, इसलिए भगवान हमें छोड़ करके चले गए है, पुरे वन में डूंडा, कहीं भगवान का पता नहीं चला, लोट करके सारी गोपियां फिर रासमंडल में आई, और भगवान को विरह में फुकारा, और भगवान को रो रो करके जब गोपियों ने फुकारा और उनके मुख से उस समय जो गीत निकला भगवान के विरह में वो गीत श्रीमत भागवत के अंदर गोपी गीत कहा गया है दो लाइन गोपी गीत की गाह करके हम आगे बढ़ेंगे गोपिया गोपी गीत में भगवान से निवेदन कर रही है जदेर मेरा बड़े श्रयर की निरा खज व डरीमत भागवत कर दो भागवत के तो इस आगे बड़ेंगे कभी यही तदर, कल्वी तर्या आतर हम। रूरने हम। पिश्मयाद मेरे के रूरने हम। पिश्मयाद मेरे आजाओ प्रफू। जीदा पाइचे आजाओ। जीदा पाइचे आपसे दरने पान कल गए। आपके आजाओ पन गए। आपके आजाओ। जब भगवान ने गोपियों को विरह में पुकारा तो भगवान पुनहा लोट करके आए। जब भगवान लोट करके आए तब गोपियों का अभिमान दूर हुआ। जितनी गोपियों उतने कृष्ण हो गए। और रास मंदल के अंदर महरास प्रारंब हुआ। दो मिनिट भगवान के साथ रास करें। और कथा को फिर आगे बढाएं। कथा में आगे प्रविश करेंगे। दो मिनिट भगवान के साथ आपकों हम भी गोपियों की तरह महरास करें। कान हारे थोड़ा सा प्यार दे चर लूमी जिस्थान दे दे काना हारे थोड़ा कान हारे थोड़ा सा प्यार दे चर लूमी जिस्थान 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 दे चर लूम पर बड़को नाइड आर आ आल मड़क На भारको वह जर घर पर भूरस और भड़को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आशेल जोही नाशेलने लुही आजेल मुंदा मैं आशेलने चाफी आशेलने लुही साफोधी आज़ जोही आजेलने लुही वाला नाची दूबी नाटी नाटी व्यक्तृ ओमर मेर नो बांटी जदी उने कनो बिल्वाणी क만 मेरो बद्रू है उस्धीक अनिल्लाह रहसे उसे न्जोह आत्युरव सबया ुसे नisl EU टूँए ने नसे रमक्ना इन पात्युरु भी आत्युर्वत ना कर दो जोड़ हैं... रासिर तो ही रासिर तो ही आजी हिविन्दा वैले रासिर तो ही बोले रासिर भगवान की आईए इसके पत्षाद महारास को भगवान ने पूर्ण किया है बहुत ज्यान से कथा में बेट जाओं विश्राम प्योर बढ़ रहे हैं भगवान की पराद भी उस दिर में आईएगी आप शांती से बेट दर के कथा का आनन देजिए आईए महारास फूर्ण करते हैं और अब नारज जी के कहने के अनुसार कंस ने क्रिश्ट और बलराम को लाने के लिए अकरूर जी को भीजा है किसको भीजा है अकरूर जी मतुरा से रत पर सवार होकर के ब्रंदा बनाते हैं क्रिश्ट और बलराम को लाने के लिए अक्रूर जी महाराज ज्लिस नंद भोन में प्रवेश करते हैं भगवान क्रिश्ट नधवर्वान बल्राम का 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 अक्रूर का का कै करके और अक्रूर जी से लिपट जाते हैं अक्रूर जी के गों धन्य कर देते अब भोजन प्रशाद हुआ, स्वागर सम्मान हुआ और रात्री में जब आने का कारण पुछा गया तो अक्रूर जी ने कहे दिया कि ऐसा है जी महराज कंस के कहने भूत ध्यान से सुनना पूरी सभाग कि महराज कंस के कहने पर मैं कृष्ण और बल्राम को लेवाने के लिए आया है उस समय ये शोदा भोजन करने बैठी थी लेकिन अभी एक ग्रास हाथ में लिया ही था एक निवाला हाथ में लिया ही था ये शोदान के और जब अक्रूर के मुख से ये बात सुनी लेने आया है उस बुरी शोदा के हाथ में से वो निवाला झूट गए और जाकर के क्रिश्ट और बल्राम को अपने हरे से लगा लिया और कहा कि क्रिश्ट और बल्राम तो मेरे नेतरों के तारे है आँखियों के तारे में इन्हेर में अपने से दूर नहीं जाने की अब थोड़ी देर सम्हाल लेना अपने को देखो खूब रूई है ये शुदा क्रिष्ण ने समझाया रात घर समझाया मां क्या करती है हम जाएंगे और बड़ा शेहर है हम आस तो गई भी नहीं है मतुरा हम जाएंगे और देख करके अगले दिन वापिस आज तो रोते जहूँ ये हैं वर्मात्ना के परतीर निश्ठा हां हम अगर इस दुनिया में किसी से प्रेंड करते हैं और वो हमसे बिछड़ता है तो बोलो मन के कितना दूप होता है होता है कि जोना आपका अपना वेवार है तो आपका दिल केसा दुखता आपकी हालत कैसी हो जाती है और सोचो, किसी भगवाद से अगर बिच्ड़े, भगवाद के प्रेमी से अगर बिच्ड़ेगा तो उसकी इस्ति क्या? यह भगवत प्रेम है इस तरह पे मत जी हो उस पे फोच जो यह भगवत यह प्रेम है रात खर रोई है जैसे तेसे भगवान ने राजी किया प्राता काल हुआ आज येशोदा ने कृष्ट बल्ग्राम को अपने हातों से इसनान कर आया और आज येशोदा पुनहा निद्ध की भाती अपने हातों से कनहिया का श्रिंगार कर ले उस बुड़ी मैया को यह पता नहीं है कि यह आखरी बार कर ले है क्योंकि यह जाएगा तो फिर चला जाए अब जब भोजन बना तो आज गोध में एक तरफ प्रिश्ण और एक तरफ बल्ग्राम को बिठा करके येशोदा ने अपने हातों से भोजन कराया समय हुआ जाने का तो जैसे ही नंद भवन का द्वार खुला है और भगवाद देखिये रेके जो ही नंद भवन का द्वार खुला तो नंद भवन के मेदान में 200 पक चाहत दिखाई देता है फिर ही फिर है गोवाले गोपिया ब्रजांगनाये ब्रजवासी ब्रजवासी खड़े हैं फिर ही फिर और वो इसलिए खड़े हैं कि हम अपने कनहिया को अपने से दूर नहीं जाने दे रहा है पक्वाल जैसे जैसे नंत भुवन की शिड़िया उठे और उतर गर के परमात्मा जो उस भीड में भूसे है कोई हाथ पकड रहा है, कोई चरण पकड रहा है कोई बायों में गलवईया दे रहा है कोई पकड रहा है, कोई इदर खीचे, कोई उदर खीचे वाल कहें कि हमें छोड़ के कनहिया मत जाओ कौपिया के रही है हमें छोड़ के कनहिया मत जाओ और तो उस भीड में गाय और बच्डे भी खड़े हैं वो भी भगवान की दिरब देख करके आंसू बहार आई है कि हमें छोड़ करके मग जाओ तेक नहीं या तुम हमें छोड़ करके चले जाँगे तो हमें कल वन में चराने के लिए कौन ले करके जाएगा वनुष्य के साथ साथ वो गाए और बच्डे भी अश्रू प्रभा कर रहे हैं भगवान से करुन उदन कर रहे हैं करुन पुकार कर रहे हैं आगे बड़े जेसे आगे बड़े रत में चड़े जो रत में चड़े इतने में ही रत में चड़ना हुआ भगवान का और यशोदा गिरती पढ़ती रोती रोती आई और कहा हे लाला हे लाला मुझे अभी पता चलो या मुझे अभी पता चला कि तु मेरा नहीं बोलो क्या इस्तुती है उस मा की आज उसने का मुझे अभी पता चला तु मेरा नहीं है तु तो देवकी का है अरे लाला मैंने तुझे उखल से बांधा, मैंने तेरी बिटाई लगाई, मैंने तुझे डाटा, कई इस बास से नाराज होके देवकी के पास तो नहीं जा रहा कहा था ना कि भक्ती ये सी करना कि हमारी आखों में तो आया है आपकी भक्ती देखकर कि आपके लिए भगवान की आखों में आशुआ जाना चाहिए आज ये शुदा की ये बात सुन करके कनिया वो अनत्य कोटी प्रह्मान नायत सुयम ध्रम उस रत में से फूद पड़ा और ये शुदा को गले लगा करके भूदा जा कि माँ तू केसी बात करती है तूने मुझे पाला और तूने मुझे अपना दूद पिलाया है तू मेरी माँ हो भगवान ने ये शुदा के चरनों में बना करना खुब धंधा मानी है ये शुटाइब ये विरह बहुत बुरी चीज हो से भगवान कोई कीची से बिच्छडे नी बस इतनी कुपा करागा मा को समझा करके कनही आरत में चड़े और रत जोई आके बड़ा गोपिया आरत के सामने आकर के लेड गई कि अकरूर तुमारा नाम किसरे रख दिया तुमारा नाम तो परूर होना चाहिए था जो हमारे प्राण प्रिटम क्रिश्ट को हमसे दूर ले जा रहे है कोपियों को समझा करके भगवान नहीन ताया है मार्क से तो सोयम किशोरी जी आ गई, किशोरी जी से कहा कि आप तो जानती है आप कौन है में कौन हूं क्या करने आए हैं तब किशोरी की राधा रानी तो ठाकुर की आलहादनी शक्ति है तो इस भी किशोरी जी ने मार के दे दिया और रथ आगे बढ़ा जब गोपियों ने भगवान से क्या कहा है जब गोपियों छोड़ के जाने लगे तो गोपियों ने कहा तो जा रहे हूं तो जाओं करिया तुम जा रहे हूं ना अच्छा चाओ इसी में तुमें खुशी मिल रही है हमें तड़ पाने में जा रहे हो तो जाओ पन्रिया लेकिन इतना रहे हो करते जा कि दिल तो पहले ही तुम ले चुके हो अब तो पुराणों को भी ले दे जाओ परमारबा तुम हमारे प्रान प्रियतव हो तुम चले जाओंगे तो हम इहां जिवित के से रह बाएगे जाते जाते ना हमारे प्रानों को मिल कहें हो अगर प्रेम के मौन पर कि मिल गए हो अगर प्रेम के मोड़ पर तो उम्र भर साथ देने का वादा करो जैसे जा रहे हो छोड़ के हमें अपना रसिया बना करके अपनी भक्ती में लगा करके और हम सही बंधन छुड़ा करके जा तो गोपिया के रही है मिल गए हो अगर प्रेम के मोड़ पर तो उम्र भर साथ देने कावादा करो और आ गए हो तो जाने की जिदना करो और जा रहे हो तो आने का वादा करो जा रहे हो तो आने का मादा तरूंगो प्यागे जा रहे हो तो जाओ प्रिजी छोड़े के सब्सक्ता